कि आप सब अच्छे होंगे और अभी सेफ होंगे तो आज इस वीडियो में में ली चार कोईन के बारे में बात करने वाले चारो कोईन जो हैं पंडमेंटली काफी स्ट्रॉंग हैं हमें एक शौट टम में लॉंग टम में अच्छा गेंद दे सकते हैं तो यहां पर मुसके एं कि आप लोग थोड़ा से सपोर्ट कीजिएगा थोड़ा सा नर्वस दीखों तो उसको में लेना आप यहां पर तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप बात करना चाहूंगा मार्केट इस टाइम पर आप शौट टम ट्रेट्स करके भी अच्छा प्रॉफिट अन कर सकते हो लॉंग शौट करके जैसा आप देख सकते हो अभी कुछ देर पहले टेलीग्राम पर मैंने यहां पर शेयर किया था कि प्राइस जो है वो टू टूट्वर के नियर अबाट था मैंने दो जोन सेलेक्ट किया यहां पर कि यहां तक प्राइस आथा तो हम डेफिनिटी एक इंट्री ले सकते हैं मैंने 6X के लॉंग किया था उसका भी मैंने पोजिशन वहां पर आपके साथ शेयर किया और लोगों को अच्छा कासा वहां पर प्रॉफिट भी हुआ तो अगर आप चाहो तो उस तरह कि आप शॉर्ट टर्म ट्रेट लेके भी अच्छा कासा बार आ जाएंगी इसलिए मैं यहां पर कुछ ड्रॉण नहीं करूंगा सबसे पहले आप देख सकते हो यहां पर यह लेफ्ट शोल्डर बन रहा है ठीक है एक लाइट शोल्डर है और एक हैड है इसका तो इनवर्स हैडर बन रहा है जिसका जो नेक लाइन ने 163 का है कल इस अगर यह 1.30 के बिलो क्लोज होती है तो यह पैटन जो है पूरी तरह से इन्वैलिट हो जाएगा तो मेक शूर कि अपना रिस्क मैनेज करके चलो अभी यहां पर सारे लेवल्स आपको दिखा देता हूं नेक लाइन की जो मैं बात कर था यह जो दो ब्लेक लाइन दिख रह नचाहो तो हमारा जो पहला टार्गेट होंगा 1.85 का होगा 2.06 का थार्ट यहां पर होगा 2.33 का होगा उसके बाद जो मारा टार्गेट होगा वह हम रखेंगे 2.57 उसके बाद अगर इससे भी हैं ज्यादा तो फैबोर लेबल से डिवा डिसाइड करेंगे कि कहा तक तो डेली क्लोजिंग देखने वाली होगी अगर वह 1.63 से उपर होती है तो आप एंट्री कर सकते हो और अपने हिसाब से अपने स्टॉप लॉस्स जो है वह मैंच कर सकते हो अभी चलते हैं दूसरा क्वाइन जो मेरी नजर में है यहां पर मैं कहूंगा बेक क्वाइन टिक है अभी प्राइज उपर गया है काफी कोई ने जो पंप हो चुए है बट यह कोई ऐसा है जो अभी तक नहीं हुआ है तो आप यहां पर एंट्री ले सकते हो बट मेक्शूर मैं हमेशा करता हूं कि अपना रिस्क जो है उसको मैनेज करके चलना है पूरी तरीके से आपको तो देखिए आप कल के दिन क्या हुआ यहां पर डेली में यहां पर ब्रेक आउट हुआ यह बहुत बड़ी रेस्टेंस थी 5.40 से लिके 5.68 बट इसका सक्सेस्फुल ब्रेक आउट हो भी एक अच्छे वैलूम के साथ फिर अभी आप यह डेली के एंडिन फॉर्म होते हो देखने को मिल सकता है तो हम यहां पर भी एक एंट्री ले सकते हैं लेकिन आप इस चीज का ध्यान रखिएगा कि यहां पर प्राइस थोड़ा सा नीचे आता है 4.78 को क्रॉस करता है तो हम यहां से एक्जिट कर जाएंगे हम ज्यादा देर तक इसमें एंट्री लेने वाले नहीं है तो यह तीन कोईन से जहां पर मैंने आपके साथ एंट्री एग्जिट पॉइंट सारी चीज़े जो है वो मैंने आपके साथ डिसकस कर ली है और अभी हम आगे यहां पर बात कर लेते हैं थोड़ा बिटकोईन अपडेट के बारे में तो यहां पर BTC की बात करने से पहले हम बात कर लेते हैं WRX की WRX कोईन था जो अभी रह गया था तो अभी देखे WRX में क्या हो रहा है कि WRX में अभी एक रिवर्सल हो रहा है इतना बड़ा यहां पर पंप हुआ था उसके बाद प्राइस जो है वो डंप हुआ अभी आच्छा फ्सक अभी डिखा सकता ہے इसकी काफी यूसर जा रहे है यहां पर प्राइस तरह गया इस को ब्रेक किया प्राइस यहां गया आप इस प्रेसं को अबर ब्रेक करता है तो प्राइस बहुत अच्छा प्राइस डेगा जैसा कि आप जानते होा कि exchange पेस जो token होते हैं अगर वो एक बार अपने move पे आ गए तो फिर वो कितना अच्छा move देते हैं ठीक है तो WRX पे आप नजर रख सकते हो अगर आपको short term trade लेरो आपको exit करना है तो आप 1.21 के बिलो आप exit कर सकते हो लेकिन आप long term के लिए accumulate करने को सोच रहो तो अगर इस point में 0.79 से लेके 1.21 तक हो तो अभी आप short term में अगर entry लेते हो तो जो हमाई target होंगे वो आपको चार्ट पे देख रहे होंगे 1.5 यहां पे 1.84, 1.98, 2.30 यह सारे जो हमाई targets होने वाले हैं तो यहां पे मैंने आपको सारे coin में entries, target, exit points, सब कुछ बता दिया है यहां पे यह आप यहांस में भी return होता है trend reversal का कि यहां पर price जो है इसको breakdown करता नीचे आता है but price इतना bullish है तो मुझे नहीं लगता कि इस time पर price इतना नीचे आना चाहिए अगर आता है तो यहां पर 50,500 का एक अच्छा support हमें मिलना चाहिए जहांसे में एक अच्छा bounce back देखने को मिल सकता है previously bounce back पो इसके previous support 51 1000 से यहां पर 1000 डॉलर का dump आया था बटी 51,000 से exactly support से यहां पर उपर गया कोई बड़ी बात नहीं है जो pattern ही invalid हो जाते है कभी-कभी तो इसके ऊपर यह इस तरह जाकर यहां पर मैं आपको कभी example दिखाऊंगा इसके उपर जाकर यहां पर इस तरह भी निकल सकता है price तो ज़् पहला resistance हमको देखने को मिलेगा 53,437 का उसके बाद जो next मेजर resistance मैं कहना चाहूंगा 57,712 का ठीक है उसके कोई इतना resistance नहीं है Bitcoin इतना नीचे से उपर आया है इतना अच्छा खासा value मैं Bitcoin के अंदर तो अभी कोई डरने वाली बात नहीं है और अगर altcoin में बात कर रहे हो कि altcoin bearish का होंगे तो मैं कहूंगा अगर Bitcoin यहां से तोड़ा सा नीचे भी आता है 49,500-700 के अब भी रहता है तो जो altcoin हो पूरी तरह के से bullish होंगे दिक्कत तब होगी जब 49,500-600 जो है वो break हो जाएगा तो उससे पहले आप बिलकुल भी panic होने के जरूत नहीं है market जो हमें से ladder form में चलती है ऊपर नीचे ऊपर नीचे चलती है आप यहां से देख सकते हैं कभी भी stable पूरी तरह से ऊपर नहीं चलती है तो entry low चोटा-चोटा profit earn करो exit करो LTC मैंने आपको बताए कि इस तरह चोटा मोंटा profit लिया यहां पर entry किया था इस point मैंने जाके तुर्ण एक्जिट भी कर और यहां पर शेयर कर दीगा वीडियो को और बताएगा कि कैसा लगा अगर आप इस तरह की वीडियो दोर चाते हो तो और हम करेंगे तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा थैंक्यू